Hello everyone, welcome to my channel. जीभ को इंग्लिश में क्या कहते हैं और कुछ और शरीर से जुड़े अंगों को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, ये आज की वीडियो में जानेंगे। तो शुरू करते हैं। मांसपेशी को इंग्लिश में मसल्स कहते हैं, मसल्स। हृदय या दिल को इंग्लिश में हार्ट कहा जाता है, हार्ट। पेट या आमाशय को इंग्लिश में स्टमक कहते हैं, स्टमक। रक्त या खून को इंग्लिश में ब्लड कहा जाता है, ब्लड। जीभ को इंग्लिश में टंग कहते हैं, टंग। गुर्दा को इंग्लिश में किडनी कहते हैं, किडनी। दांत को इंग्लिश में तीथ कहा जाता है, तीथ। मुंह को इंग्लिश में माउथ कहते हैं, माउथ। त्वचा को इंग्लिश में स्किन कहते हैं, स्किन। चेहरा को इंग्लिश में फेस कहा जाता है, फेस। होंठ को इंग्लिश में लिप्स कहते हैं, लिप्स। आँख को इंग्लिश में आई कहा जाता है, आई। इसी के साथ आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching my videos.